युगों युगों से चल रहा है मेल, ग्रह नक्षत्रों का सब है खेल। ब्रह्मांड में ग्रह रोज बदलते हैं अपनी चाल। आइए जानते हैं आज कौन सी राशि होगी माला माल।
जय शनिदेव। प्रिय भक्तगणों, मैं Swami Raj Rishi शनि Peeth मंदिर, ईस्ट पटेल नगर, नई दिल्ली से आज आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ। दस वर्ष की आयु से ही मैं अपने पूजनीय पिताश्री Guru Rajneesh Rishi जी के निर्देशन में एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी एवं धर्म ग्रंथों का अध्ययन कर रहा हूँ। तो क्या कहते हैं आपके सितारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें क्या ना करें, किन चीजों से सावधान रहना है, यह सब जानने के लिए आखिर तक देखते रहिए आज का राशिफल।
जिन भी भक्तगणों ने हमारे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरा अनुरोध है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे हर लेटेस्ट वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो उन तक सबसे पहले पहुंच सके। हमारी इस वीडियो को लाइक करें, उसको शेयर करें, कमेंट करें।
आज तेरह जनवरी दो हज़ार बीस दिन सोमवार, माघ मास का कृष्ण पक्ष चल रहा है और आज तृतीया तिथि शाम पांच बज के बत्तीस मिनट तक रहेगी और उसके पश्चात चतुर्थी तिथि लग जाएगी। आज अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बज के नौ मिनट से लेकर बारह बज के इक्यावन मिनट तक रहेगा। इस दौरान किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत करने से आपको उसमें सफलता प्राप्त होगी। आज राहु काल सुबह आठ बज के चौंतीस मिनट से लेकर नौ बज के बावन मिनट तक रहेगा। इस दौरान किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत करने से आप सभी लोग परहेज करें।
चलिए आप जानते हैं आज का दिन मेष यानी कि एरीज राशि वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। आज छात्र पूर्ण रूप से तरोताजा महसूस करेंगे और एकाग्रता के साथ अपनी पढ़ाई में रुचि ले पाएंगे। यदि आज छात्र विदेश जाकर पढ़ने की योजना बना रहे हैं तो उसके लिए आज का दिन उत्तम है और उस दिशा में उठाया हुआ कोई भी कदम आपके लिए लाभप्रद होगा। यदि आप नया घर बनाने की योजना बना रहे हैं या नया घर ढूंढ रहे हैं तो अभी के लिए इस विचार को मन से निकाल दें। आज का दिन इस कार्य के लिए शुभ नहीं है। आज शेयर बाजार में इन्वेस्ट करना आपके लिए लाभप्रद होगा। यदि आपके पिताजी रिटायर हो गए हैं तो आज उनके साथ कुछ समय व्यतीत करें और उनसे मार्गदर्शन लें।
मेष राशि वालों, अगर आपको संतान प्राप्त नहीं हो पा रही है तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित रूबी की अंगूठी अवश्य ही धारण करनी चाहिए। यदि आप स्वयं Guru Rajneesh Rishi जी द्वारा अभिमंत्रित अंगूठियों को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अभी ही स्क्रीन पर दिए हुए नंबरों पर हमें संपर्क कर सकते हैं। किसी भी रत्नों की अंगूठी को खरीदने से पूर्व आपको अपनी कुंडली का अध्ययन किसी योग्य एस्ट्रोलॉजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए। और यदि आप हमसे ज्योतिष परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं।
आज आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूं। तो आइए अब जानते हैं आज का दिन वृषभ यानी कि टॉरस राशि वालों के लिए कैसा रहेगा। लव लाइफ के मामले में आज आपको कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है और आपके पार्टनर के साथ आज आपका मनमुटाव हो सकता है। आज आपको हरे रंग के वस्त्र धारण करने से भी बचना है। आज आपको अपनी माताजी के स्वास्थ्य के लिए परेशान होना पड़ सकता है। आज आपके मित्रगण ही आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। यदि आपकी कोई बहन है तो उनको भी आज परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए उनका ध्यान रखिए। आज आप किसी से उधार लेने से भी बचें, वरना पैसे लौटा नहीं पाएंगे, जिंदगी भर उसी व्यक्ति के कर्जदार बने रहेंगे। आज का आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूं। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं मिथुन यानी कि जेमिनाई राशि वाले जातकों का राशिफल। आज आपको विशेष तौर पर सावधानी बरतने की जरूरत है क्योंकि आज आपको वाहन दुर्घटना से चोट लगने की संभावना है। आज यात्रा करना यदि अत्यंत आवश्यक ना हो तो उसे टाल दें। यदि आप आज पचास ग्राम चांदी का चौकोर टुकड़ा तिजोरी में रखते हैं या अपने व्यवसाय के स्थान पर अपने कैश वॉश में रखते हैं तो ये आपके लिए अत्यंत शुभ होगा और आपके कस्टमर्स बढ़ जाएंगे और आपकी आय में भी वृद्धि होगी। आज सफेद वस्त्र धारण करना भी आपके लिए अत्यंत शुभ होगा। आज आप अपने पार्टनर की सेहत का ध्यान रखें, उनको कोई मौसमी बीमारी होने से आप थोड़े परेशान रह सकते हैं। वैसे लव लाइफ के मामले में आज का दिन शुभ रहेगा। आपके आज के राशिफल को देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूं। आइए अब जानते हैं कर्क यानी कैंसर राशि वाले जातकों का राशिफल। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक रहेगा। लव लाइफ के मामले में आज आपका दिन अत्यंत शुभ रहने वाला है और आपके पार्टनर के साथ आपके संबंध और मजबूत होंगे और उनको प्रसन्न करने का आपका हर एक प्रयास उनको आपका कायल बना देगा। पितृपक्ष की ओर से आज आपको कोई लाभ भी प्राप्त हो सकता है। आज आप यदि किसी से झूठा वायदा करते हैं तो यह आपके लिए अत्यंत हानिकारक होगा। यदि आपका बिजनेस पार्टनरशिप में है तो आज आपके बिजनेस पार्टनर के साथ झगड़ा होने की संभावना है। आज आपको विदेश जाने का अवसर भी प्राप्त हो सकता है और यह यात्रा आपके लिए अत्यंत शुभ होगी। आज किसी जरूरतमंद व्यक्ति को सात रंग का अनाज दान करना आपके लिए अत्यंत शुभ होगा।
कर्क राशि वालों, अगर आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है, आप अपने आप को अनलकी महसूस करते हैं, तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित पुखराज की अंगूठी अवश्य ही धारण करनी चाहिए। यदि आप स्वयं Guru Rajneesh Rishi जी द्वारा अभिमंत्रित अंगूठियों को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अभी ही स्क्रीन पर दिए हुए नंबरों पर हमें संपर्क कर सकते हैं। किसी भी रत्नों की अंगूठी को खरीदने से पूर्व आपको अपनी कुंडली का अध्ययन किसी योग्य एस्ट्रोलॉजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए। और यदि आप हमसे ज्योतिष परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं।
आपका आज का राशिफल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूं।
अब मैं आपको बताने जा रहा हूं सिंह यानी कि लियो राशि वाले जातकों का राशिफल। आज नया घर, नया मकान या नया वाहन लेने के लिए सर्वोत्तम दिन है। आज धर्म कर्म के काम और मंदिर इत्यादि के निर्माण के लिए यदि आप कुछ दान करते हैं तो यह आपके लिए अत्यंत शुभ होगा। आज भाग्य भी आपका बढ़ चढ़कर साथ देगा और आपको अचानक धन प्राप्ति भी हो सकती है। आज माता पिता का आशीर्वाद लेना आपके लिए अत्यंत शुभकारी होगा और यदि आज आप कोई विशेष काम करने जा रहे हैं तो अपने माता पिता से आशीर्वाद जरूर लें। आपके मान सम्मान और ऐश्वर्य में इससे वृद्धि होगी। आज का आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको चार स्टार देता हूं। चलिए अब जानते हैं कि कन्या यानी वर्गो राशि वाले जातकों का आज का दिन कैसा बीतेगा। आज आपके विदेश जाने के प्रबल योग बन रहे हैं और इस विदेश यात्रा से नौकरी पेशा व्यक्तियों को बहुत फायदा होगा। भाई बहनों के साथ भी आज आपके संबंध और मजबूत होंगे। यदि आप आज लालच करते हैं या अपनी स्वार्थ पूर्ति के लिए कोई गलत कदम उठाते हैं तो ये आपके लिए घोर अनिष्टकारी होगा। छात्रों को आज पढ़ाई में मन लगाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। मेरा आज उनको सुझाव है कि वे आज अपने पुराने सब्जेक्ट ही रिवाइज करें और अपनी कंसंट्रेशन पावर बढ़ाने के लिए मेडिटेशन करें। मेरा स्टूडेंट्स को ये सुझाव है कि यदि वे लगातार ऐसी परेशानियों का सामना कर रहे हैं कि उनका पढ़ाई में मन नहीं लग पा रहा है, एग्जाम में नंबर कम आते हैं या उनकी मेहनत विफल हो जाती है, तो तुरंत ही स्क्रीन पर दिए हुए नंबरों पर हमें संपर्क करें। हम निश्चित ही आपको ऐसे उपाय बताएंगे जिनसे आपकी पढ़ाई में रुचि बढ़ेगी और जो भी एग्जाम्स आप अपने जीवन में देंगे उनमें आप ज्यादा से ज्यादा नंबर लेकर आ पाएंगे। आपका आज का राशिफल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूं।
भक्तगणों, इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पूर्व मैं आपसे कहना चाहूंगा कि यदि आपका या आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, एग्जाम में अच्छे नंबर नहीं आ पा रहे हैं, या नौकरी मिलने में समस्या हो रही है, या नौकरी तो मिल गई है पर प्रमोशन नहीं हो पा रहा है, इनकम से ज्यादा खर्चा हो जाता है, ट्रांसफर हो रहे हैं, शादी नहीं हो पा रही है, या आपका अपना घर नहीं बन पा रहा है, आपका जो व्यापार है उसमें वृद्धि नहीं आ पा रही है, आपके पास धन की कमी बनी रहती है, या आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता, आप हर समय बीमार रहते हैं, या आपके बच्चे बीमार रहते हैं, या अन्य ऐसी किसी भी समस्या से आप पीड़ित हैं, तो आप स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर हमारी वेबसाइट पर जाकर या ईमेल के माध्यम से या व्हाट्सएप वीडियो कॉल के द्वारा Guru Rajneesh Rishi जी से या Gurumaa Rokmani जी से या आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, जिसके लिए आपको एक छोटी सी फीस जरूर देनी होगी, जिसका प्रयोग शनि Peeth मंदिर की व्यवस्था चलाने के लिए, हमारे द्वारा गरीब लड़कियों के लिए फ्री कंप्यूटर इंस्टीट्यूट चलाने के लिए, कर्म के काम जैसे कि यज्ञों महायज्ञों के आयोजन के लिए, प्रसाद एवं लंगर के वितरण के लिए किया जाता है। आपके द्वारा दी गई इसी फीस में से हम अगले दिन प्रमुख रूप से आपके नाम से आपके लिए पूजा अवश्य करें।
अब मैं आपको बताने जा रहा हूं तुला यानी कि लिब्रा राशि वाले जातकों का राशिफल। आज आप ऐसे काम करेंगे जो आपके मान सम्मान में वृद्धि करेंगे और आपको बृहस्पति देवता के आशीर्वाद से ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। आज नया वाहन लेने का डिसीजन आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित हो सकता है, परंतु वर्क प्लेस पर आज आपको समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और डिमोशन इत्यादि के हालात भी उत्पन्न हो सकते हैं। आज यदि आपके किसी मुकदमे का फैसला आने वाला है तो आपको आज हार का सामना करना पड़ सकता है। आज आपको अपने माथे पर केसर का तिलक लगाना चाहिए और शाम को पीले रंग के मीठे चावल का भोजन करना चाहिए।
तुला राशि वालों, अगर आप अपनी आमदनी के कम होने की वजह से परेशान हैं और आप अपने इनकम को, अपनी आमदनी को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित रूबी की अंगूठी अवश्य ही धारण करनी चाहिए। यदि आप स्वयं Guru Rajneesh Rishi जी द्वारा अभिमंत्रित अंगूठियों को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अभी ही स्क्रीन पर दिए हुए नंबरों पर हमें संपर्क कर सकते हैं। किसी भी रत्नों की अंगूठी को खरीदने से पूर्व आपको अपनी कुंडली का अध्ययन किसी योग्य एस्ट्रोलॉजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए और यदि आप हमसे ज्योतिष परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं।
आज आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको दो स्टार देता हूं। अब मैं बताने जा रहा हूं वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो राशि वाले जातकों का राशिफल। स्टूडेंट्स आज मानसिक शांति के साथ अपनी पढ़ाई में रुचि ले पाएंगे और उनको डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट्स भी समझने में कोई परेशानी नहीं होगी। आज आपको अपनी भाई बहनों की सेहत का ध्यान रखना है और आपको जरूरत है कि आज आप उनके साथ कुछ समय व्यतीत करें। आज आपका स्वास्थ्य भी एकदम बढ़िया रहेगा और आप चुस्ती फुर्ती से अपने हर काम को अंजाम दे पाएंगे। धर्म कर्म के कामों में भी आज आपकी रुचि बढ़ेगी। आप आपका खर्चा कुछ अधिक हो सकता है, जिस कारण आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आज आप हरे रंग के कपड़ों का प्रयोग ना करें और प्रातः काल पवित्र होकर दुर्गा माता की स्तुति करना आपके लिए शुभ होगा। आज आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको चार स्टार देता हूं। अब मैं बताने जा रहा हूं धनु यानी कि सैजिटेरियस राशि वाले जातकों का आज का दिन कैसा बीतेगा। भाग्य आज आपका भरपूर साथ देगा और आपके रुके हुए काम भी बन जाएंगे। आज धर्म कर्म के काम में भी आपकी रुचि बढ़ेगी और आज धार्मिक अनुष्ठानों में भाग लेने से आपको भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होगा। आज आपकी ईमानदारी की वजह से वर्क प्लेस पर आपकी प्रशंसा होगी और आपको कोई बोनस, पुरस्कार इत्यादि भी मिल सकता है। यदि आप आज गरीबों की मदद करते हैं तो आपके धन के भंडारों में वृद्धि होगी। आज आपको कन्याओं को भोजन कराना चाहिए, इससे बुध देवता प्रसन्न होंगे और आपको आशीर्वाद देंगे। यदि आप आज गंगा स्नान का मन बना रहे हैं तो यह आपके लिए अत्यंत शुभ होगा। आज का आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूं।
प्रिय भक्तगणों, अब मैं आपको बताने जा रहा हूं वो चमत्कारी उपाय जिसे करके नाग पंचमी के दिन जो भी व्यक्ति काल सर्प दोष से पीड़ित है वो इस पीड़ा से कुछ हद तक मुक्त हो सकता है। आपकी जो काल सर्प दोष से जीवन में अस्थिरताएं आ रही हैं वो भी बहुत हद तक दूर हो जाएंगी। इसके लिए आप प्रातःकाल उठकर पवित्र होकर पीपल के वृक्ष के नीचे एक मिट्टी के बर्तन में दूध रखें। इसके पश्चात आप राहु और केतु देवता को ध्यान करते हुए उनसे प्रार्थना करें कि वो आपके काल सर्प दोष में जो भी आपको पीड़ाएं दे रहे हैं उनका शमन करें। यदि आप इस उपाय को श्रद्धा पूर्वक करते हैं तो निश्चित तौर पर काल सर्प दोष से आ रही पीड़ाओं से आप मुक्त हो जाएंगे।
अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न राशि वाले जातकों का आज का दिन कैसा रहेगा। आज के दिन आपको अपने खर्चों का विशेष ध्यान रखना है। व्यर्थ की चीजों में पैसा खराब करने से अच्छा है यदि आप उसे फिक्स डिपॉजिट में डालेंगे तो उन पैसों में वृद्धि होगी। मित्र या सगे संबंधियों को आज आप उधार देने से बचें। छात्रों के लिए आज का दिन उत्तम रहेगा। पढ़ाई में सफलता प्राप्त होगी और वे मुश्किल से मुश्किल सवाल हल कर पाएंगे। लव लाइफ के मामले में आज आपका दिन अच्छा बीतेगा और आज आप अपनी बातों से अपने पार्टनर का दिल जीत लेंगे। आज आपको अपने लाइफ पार्टनर का भरपूर साथ मिलेगा और कुछ ऐसे यादगार मोमेंट्स बनेंगे जो आपको पूरी जिंदगी याद रहेंगे।
मकर राशि वालों, अगर आपके पास अपनी कार नहीं है और आप अपने सपनों की कार जल्द से जल्द खरीदना चाहते हैं तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित मूंगे की अंगूठी अवश्य ही धारण करनी चाहिए। यदि आप स्वयं Guru Rajneesh Rishi जी द्वारा अभिमंत्रित अंगूठियों को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अभी ही स्क्रीन पर दिए हुए नंबरों पर हमें संपर्क कर सकते हैं। किसी भी रत्नों की अंगूठी को खरीदने से पूर्व आपको अपनी कुंडली का अध्ययन किसी योग्य एस्ट्रोलॉजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए और यदि आप हमसे ज्योतिष परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं।
आज का आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको दो स्टार देता हूं। चलिए अब जानते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस राशि वाले जातकों का आज का दिन कैसा बीतेगा। खर्चा बढ़ने से आज आपको मानसिक तनाव हो सकता है। वर्क प्लेस पर आज आपकी किस्मत आपका साथ देगी और आपको आपकी मेहनत का क्रेडिट भी मिलेगा। आपके सभी अटके हुए काम बनते चले जाएंगे। बॉस से वाहवाही मिलेगी, बोनस या सैलरी इंक्रीमेंट भी मिल सकता है। प्रमोशन के अवसर भी आज आपको मिल सकते हैं। बस आज आपको अपने गुस्से पर काबू रखना है और व्यर्थ के विवादों में उलझने से बचना है। आज आपको अपने सगे संबंधियों से नजर लग सकती है, इससे अत्यधिक खुशी का इजहार ना करें।
आज आपको अपनी माताजी की कोई बात बुरी लग सकती है, जिस कारण आपका उनसे झगड़ा हो सकता है, पर यदि आप उनसे झगड़ते हैं तो ये आप ही के लिए बहुत ही ज्यादा हानिकारक होने वाला है। आज आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको दो स्टार देता हूं। चलिए अब जानते हैं मीन यानी कि पाइसेस राशि वाले जातकों का राशिफल। आज लो ब्लड प्रेशर के मरीजों को अपना ध्यान रखने की जरूरत है। आज छात्रों को अपनी पढ़ाई में फोकस करने में दिक्कतें होंगी और मानसिक अशांति के कारण उनको आज उनके परिश्रम का फल नहीं मिल सकेगा। मेरा छात्रों को आज सुझाव है कि वे अपना आत्मविश्वास ना खोएं और आज मनोरंजन के लिए मूवीज देखें, अपने दोस्तों के साथ घूमने जाएं, पार्क इत्यादि का भ्रमण करें, जिससे आप तरोताजा हो सकें। मेडिटेशन करना भी आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होगा। इससे आपकी कंसंट्रेशन पावर में वृद्धि होगी और जो भी आप याद करेंगे वह आपको सदैव के लिए याद होगा। आज आपको अपनी माताजी के स्वास्थ्य का भी विशेष ध्यान रखना है। आज आप किसी से भी गिफ्ट लेने से बचें। प्रातःकाल उठकर पवित्र होकर हनुमान चालीसा का पाठ करें और हनुमान जी से प्रार्थना करें कि वे आपकी हर परेशानी में रक्षा करें। आज का आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूं।
हमारे वेदों, पुराणों, धर्म ग्रंथों और ज्योतिष शास्त्रों पर आधारित उपायों को और अधिक जानने के लिए हमारे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को यहाँ पर क्लिक करके आप देखते रहें।